The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। एकनाथ शिंदे को उद्धव ठाकरे से गद्दारी करना भारी पड़ रहा है दोस्तों। महाराष्ट्र की सियासत में आए दिन नया बड़ा उलटफेर हो रहा है और इसी को लेकर अब शिंदे गुट जो है वो अल्टीमेटम दे रहा है। शिंदे गुट का यहाँ पर कहना है, शिंदे गुट के नेताओं को यहाँ पर कहना है कि पुराने मंत्रियों को कैबिनेट से हटा करके उनको नया मंत्री बनाया जाए। शिंदे गुट ने यह अल्टीमेटम दिया है। वहीं इसी के साथ महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार को लेकर पहले से ही घमासान मचा हुआ है, क्योंकि कैबिनेट विस्तार में शिंदे गुट के समर्थक नेताओं को ये उम्मीद थी कि उन्हें जगह मिलेगी, लेकिन अजीत पवार की भी एंट्री हो गई। अब कहा यह भी जा रहा है कि कैबिनेट विस्तार कुछ दिनों में है और इसमें अजीत पवार के जो नेता साथ में आए हैं बागी बनकर के, उनको भी विभाग सौंपा जाएगा, जिसे लेकर यहाँ पर पूरा हंगामा हो रहा है। शिंदे गुट ने क्या अल्टीमेटम दिया है, क्या कुछ महाराष्ट्र की राजनीति में हो रहा है, वो आपको बताएँगे। लेकिन दूसरी तरफ खबर ये भी आ रही है कि वित्त मंत्रालय को लेकर भी खींचतान जो है वो महाराष्ट्र में जारी है। वित्त मंत्रालय को लेकर भी पवार और फडणवीस के बीच जो है वो खींचतान जारी है। पूरा मामला आपको बताएँगे। सबसे पहले अमर उजाला की एक खबर देखिए जिसमें शिंदे गुट अल्टीमेटम दे रहा है। क्या अल्टीमेटम दे रहा है? यहाँ पर शिंदे गुट ने अल्टीमेटम दिया है कि पुराने मंत्रियों को कैबिनेट से हटाकर उनको बनाया जाए मंत्री। शिंदे गुट के विधायकों का अल्टीमेटम। आगे लिखा है कि महाराष्ट्र में बदले सियासी समीकरणों के बीच कैबिनेट विस्तार को लेकर घमासान मचा हुआ है। इस घमासान में शिंदे गुट को, शिंदे गुट के विधायकों को सबसे ज्यादा चिंता हो रही है। अनुमान के मुताबिक महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार अगले कुछ ही दिनों के अंदर होना है। ऐसे में एनसीपी से आए नेताओं को मंत्री बनाने के बाद अब उनको विभाग भी दिया जाना है, जिसे लेकर घमासान मचा हुआ है। यहाँ पर शिंदे गुट बार-बार कह रहा है कि उनके, अ, मंत्री विधायकों को जो है, अ, उनके मंत्रियों को जो है यहाँ पर विभाग दिए जाए, लेकिन अजीत पवार गुट से भी मंत्री सामने आ गए हैं, उनको भी विभाग दिया जाना है। ऐसे में यहाँ पर जो है महाराष्ट्र की राजनीति में जो है कैबिनेट विस्तार विभागों को लेकर पूरी तरीके से घमासान मचा हुआ है। सूत्रों के मुताबिक शिंदे गुट के विधायकों ने शनिवार की देर रात को एक अहम बैठक कर अभी पार्टी को ये अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर उनके विधायकों को मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री की जगह नहीं मिलती है तो, अ, पिछले एक साल से उनकी पार्टी के बने मंत्रियों को हटाकर नए विधायकों को मंत्री बनाया जाए। यानी कि यहाँ पर शिंदे गुट के, अ, जो मंत्री हैं, विधायक हैं, उन्होंने अल्टीमेटम दिया है अपनी सरकार को कि अगर विभाग में मंत्री, अ, कैबिनेट विस्तार में उन्हें जगह नहीं मिलती है तो जो पुराने मंत्री हैं, जो एक साल से मंत्री बने बैठे हैं, उनको जो है वहां से हटाया जाए और हम लोगों को उनकी जगह पर लाया जाए। इसी के साथ शिंदे गुट की ओर से आए इस अल्टीमेटम से अब पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में मंथन का दौर भी जारी हो गया है। वहीं आपको बता दें कि वित्त मंत्रालय को लेकर भी खींचतान महाराष्ट्र में जारी है। अपनी स्क्रीन पर आप खबर देख रहे हैं जी न्यूज की, इसमें लिखा है कि महाराष्ट्र में वित्त मंत्रालय को लेकर खींचतान, पवार फडणवीस के बीच एकनाथ शिंदे क्या लेंगे फैसला। तो वित्त मंत्रालय को लेकर भी शुरू से ही खींचतान मची हुई है। इससे पहले ये भी कहा जा रहा था कि मुख्यमंत्री की कुर्सी भी जाने वाली है और मुख्यमंत्री आ, अपनी कुर्सी से बहुत जल्द जो है वो हाथ धोने वाले हैं। हालांकि इस तरह की खबरों पर विराम लगा दिया गया और इस तरह की खबरों को सिर्फ अफवाह बता दिया गया। अब इसमें देखिए लिखा है कि देवेंद्र फडणवीस यहाँ पर कुछ भी नहीं कर पाए। वहीं अब खबरें हैं कि अजीत पवार के सरकार में शामिल होने से मंत्री पद के बंटवारे में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। सूत्रों का कहना है कि अजीत पवार वित्त मंत्रालय चाहते हैं, हालांकि वर्तमान में वित्त मंत्रालय देवेंद्र फडणवीस के पास है और इसी को लेकर पूरा घमासान यहाँ मचा हुआ है। गृह मंत्रालय भी देवेंद्र फडणवीस के पास है, तो ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या देवेंद्र फडणवीस के मंत्रालय, देवेंद्र फडणवीस से मंत्रालय छीन लिया जाएगा और वो मंत्रालय अजीत पवार को मिल सकता है। एकनाथ शिंदे इस पर क्या फैसला लेंगे ये तो देखना होगा। लेकिन जिस तरीके से कैबिनेट विस्तार को लेकर महाराष्ट्र में घमासान मचा हुआ है और शिंदे सरकार, शिंदे सरकार को उनके ही विधायक, अपनी ही पार्टी के नेता जो है वो अल्टीमेटम दे रहे हैं, कहीं ना कहीं इस सब का खामियाजा जो है वो बीजेपी को तो भुगतना होगा। लेकिन कहा यह जा रहा है, राजनीतिक विश्लेषकों का ये मानना है महाराष्ट्र में कि इन सब का फायदा जो है वो उद्धव ठाकरे वाली शिवसेना को होगा। वहीं उद्धव ठाकरे की शिवसेना भी लगातार ये बात कह रही है कि हमारे संपर्क में शिंदे गुट के कई विधायक हैं जो घर वापसी कर सकते हैं। तो महाराष्ट्र में कुछ बड़ा होने वाला है, जल्द ही महाराष्ट्र में कुछ बड़ा देखने को मिलेगा, ऐसा कहना गलत नहीं होगा। आगे खबर में लिखा है कि महाराष्ट्र में पिछले हफ्ते एनसीपी के अजीत पवार सरकार में शामिल हो गए। उनको मिलाकर नौ विधायकों ने मंत्री पद, मंत्रिमंडल में शामिल होकर मंत्री पद की शपथ ले ली। एनसीपी के विधायकों के मंत्रिमंडल में शामिल होने से अब होने वाला नया मंत्रिमंडल जो है वो फंस गया है। शिंदे फडणवीस सरकार में आठ विधायकों के शपथ लेने के साथ कैबिनेट मंत्रियों का कोटा पूरा हो गया है और यही वजह है कैबिनेट का जो कोटा है, कैबिनेट मंत्रियों का जो कोटा है वो पूरा हो चुका है। वहीं शिंदे के जो मंत्री हैं वो भी इंतजार कर रहे हैं विभाग मिलने के लिए। आगे लिखा है कि सूत्रों के मुताबिक इसी पूरे हुए कोटे को लेकर शिंदे गुट के विधायकों में जबरदस्त नाराजगी है। पार्टी से जुड़े सूत्रों का कहना है कि इसको लेकर शनिवार की रात को और रविवार की सुबह को पार्टी के प्रमुख नेताओं की तरफ से एक बैठक भी हुई और इस बैठक में चर्चा इस बात पर हुई कि जब तक मंत्रिमंडल का विस्तार ना हो तब तक एनसीपी से आए विधायक जो मंत्री बन गए हैं उनको विभाग आवंटन ना किया जाए। इसके पीछे उनका तर्क है कि अगर एनसीपी के आए विधायकों को मंत्रिमंडल विभाग का बंटवारा हो जाता है तो अहम विभाग एनसीपी के खाते में जा सकते हैं। तो एकनाथ शिंदे जो हैं, एकनाथ शिंदे का जो गुट है वो बगावत पर नजर बगावत पर उतर आया है, ये साफ साफ देख, देखा जा सकता है।
एकनाथ शिंदे गुट से जुड़े एक वरिष्ठ नेता कहते हैं कि ये चिंता की बात है, क्योंकि उनको शिंदे फडणवीस सरकार में मंत्री बनाए जाने के लिए कहा गया था, लेकिन अब एनसीपी के आठ विधायकों को मंत्री बनाकर कैबिनेट मंत्री का कोटा पूरा किया जा रहा है। अब ऐसे में उनकी पार्टी के जो विधायक हैं उनके पास मंत्रिमंडल विस्तार के दौरान राज्य मंत्री के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता है और इसी को लेकर उनमें नाराजगी भी है। पार्टी से जुड़े सूत्रों का कहना है कि इस बात को लेकर भी मंथन हो रहा है और विधायकों में नाराजगी भी हो रही है कि वो राज्य मंत्री क्यों बनेंगे जब वो पुरानी सरकार में कैबिनेट मंत्री थे और उनको कैबिनेट मंत्री बनने का भरोसा भी दिलाया गया था। इसी के साथ यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि अगर आ, आ, कैबिनेट मंत्रियों का कोटा पूरा हो गया है तो जो एक साल से ज़्यादा एक साल तक जो मंत्री बने हुए हैं उनका विभाग हमें दे दिया जाए, यानी कि उनकी जगह नए विधायकों को, एकनाथ शिंदे की ही नए विधायकों को वहां पर जगह दे दी जाए। अब देखना होगा कि इसे लेकर क्या फैसला होता है और इसे लेकर आगे और क्या-क्या परेशानी आती है। इसके साथ आपको ये बता दें कि शिंदे गुट के साथ निर्दलीय विधायकों ने भी मोर्चा खोलना शुरू कर दिया है। बैठक में जो शिंदे गुट की बैठक हुई, शिंदे गुट के प्रमुख नेताओं की बैठक हुई, उसमें निर्दलीय विधायक भी वहां पर पहुंचे। शिंदे गुट के साथ हुई बैठक में निर्दलीय विधायक बच्चू कडू और आशीष जैसल ने ये त, ये ये तक कह दिया कि अगर उनको मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलती है तो वो और उनके साथी विधायक आगे के लिए अपने नए रास्ते भी चुन सकते हैं। पूरे मामले पर जो पूरा सियासी उठापटक चल रहा है, कैबिनेट विस्तार को लेकर घमासान चल रहा है, इससे फायदा जो है वो उद्धव उद्धव ठाकरे को पहुंच सकता है। कैसे? ये आर्टिकल देखिए, इसमें लिखा है कि राजनीतिक जानकारों का ये कहना है कि जिस तरीके से इतना शिंदे गुट में शामिल हुए विधायकों को अंदर ही अंदर मोर्चाबंदी शुरू कर दी है, उसका फायदा उद्धव ठाकरे शिवसेना उठा सकती है। शिंदे की शिंदे गुट की इसी आपसी कलह पर उद्धव ठाकरे की शिवसेना के सांसद विनायक राउत ने यह भी दावा किया है कि शिंदे गुट के आठ आठ विधायक जो हैं वो उनके संपर्क में हैं। तो महाराष्ट्र में आप देख रहे हैं कि विधानसभा चुनाव नजदीक हैं, लोकसभा चुनाव भी नजदीक हैं और ऐसे में ये सियासी उठापटक जो है वो थमने का नाम ही नहीं ले रही। अब कैबिनेट विस्तार को लेकर घमासान मचा हुआ है। महाराष्ट्र की सरकार में इस वक्त तीन दल है, बीजेपी, शिंदे गुट, शिंदे गुट वाली शिवसेना और एनसीपी, एनसीपी वाली अजीत पवार। अब इन तीनों को एक ही खेमे में फिट करना बीजेपी के लिए मुश्किल हो गई है। कहा तो यह भी जा रहा है कि अजीत पवार के आने से शिंदे गुट के साथ साथ बीजेपी के कई विधायक और नेता जो हैं वो भी नाराज हैं। अब आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, जिस तरीके से शिंदे गुट ने बगावत करी उद्धव ठाकरे से और अब यहां भी बगावत करने पर उतर आए हैं, इसे लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।
The Live TV, सच सबसे आगे।